क्यामूर्ज लेके चैन पुरा थाना श्रेट के नाव धिये गाउं में साथ वर्षे बच्चे के धारदार हतियार से गला काट कर हत्या करने के आरोपियों महिला सिता देवी को पिलिस ने ग्रफतार कर लिया महिला की निशान देही पर हत्या में प्रियोक्त हत्यार को भी जब्त कर लिया गया है ग्रफतार महिला ने एसपी ने घंटों क्या पूश्टाच जहां महिला ने मृतक बच्चे के परिशनों दुआरा इसके उपर अवेद संभन कारोप लगाते हुए कई बार मारपीट और ताना माणने की बात बताई गई जिससे तंग आकर बच्चे की हत्या करने की बात सुईकारी जिससे डाट दिया है आई है चैनपूर थानांतर के नौरी गवाँ में कल एक छोटे बच्चे की हत्या कर दे गए परोज की महिला के द्वारा पुलीस दौररा पहुंच करके महिला को गिरतार किया गया है गरफ्तारी से पहले घाउवाले महिला का थी का काफी प्रोषिट और महिला का को मारपीट कर लाए अधित पूलीस द्वार जिससे छुडा गटना के पीछे महिला द्वारा बताया गया कि जो मिर्थक बच्चा है उसके पिता के दौरा इन पर और इन से दोनों पर अवैर्थ संबंध का आरोप लगाते हुए पहले मार्पिट की गई ती और लगातार इनको प्रतारित किया जा रहा था इसी आक्रोस प्रया करके इस अब किया करवा है उसे अभी महिला को जिल बेरे जागा है देखने में ज्यादा मसा है वीडियो देखें और डेली अंट